इस वीडियो में हम जानेंगे PEP दवाई के बाद, PEP दवाई के दौरान और PEP दवाई से पहले आपको कौन-कौन सी रिपोर्ट्स कराने की आवश्यकता होती है। यदि आपका कोई अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल एक्टिविटी हुआ है, वह चाहे मसाज पार्लर्स में हो या कोई सेक्स वर्कर के साथ हो या किसी अनजान व्यक्ति के साथ हो, और आप एचआईवी से डरे हुए हो और उसको रोकना चाहते हो और उसको रोकने के लिए PEP यानी कि post exposure prophylaxis दवाई का इस्तेमाल करना चाहते हो, तो आपको यह भी जानना होगा कि इस दवाई के साथ में आपको किन-किन किस्म का टेस्ट कराने की ज़रूरत होती है। सबसे पहले यदि आपको PEP दवाई चालू करना है तो आपकी बॉडी को फिटनेस को चेक करने के लिए और अभी ये PEP से पहले आपका एचआईवी का स्टेटस क्या है वो जानने के लिए कुछ टेस्ट कराने होते हैं। आपकी फिटनेस को चेक करने के लिए किडनी के फिटनेस के लिए serum creatinine and urine routine micro का रिपोर्ट्स कराना है, लीवर के लिए एसजीपीटी रिपोर्ट, शुगर के लिए आरबीएस रिपोर्ट्स और आपका एचआईवी का स्टेटस के लिए आप hiv combo test करा सकते हैं। इसके साथ में यदि आप hepatitis b और सी के बारे में भी जानना चाहते हो तो HBsAg और anti HCV reports कराना होता है। यह रिपोर्ट्स आप PEP दवाई से साथ में या तो उससे पहले भी करा सकते हो। जब आपकी PEP दवाई के 15 दिन हो जाए तब आपके दवाई के कारण किडनी, लीवर और शुगर में कोई बदलाव तो नहीं हो रहा, वह चेक करने के लिए serum creatinine and urine routine micro, SGPT and RBS का रिपोर्ट्स कराना होता है। जब आपकी PEP की दवाई खत्म हो जाती है तब आपको exposure के दिन से गिनती करना है और exposure से 45 डेज हो जाए तब आपको hiv combo test करना है। और आमतौर पर जो लोग PEP नहीं खाते हैं उसके लिए 45 डेज वाला hiv combo test final यानी कि कंक्लूसिव माना जाता है, लेकिन जो लोग PEP खाते हैं उसके लिए गाइडलाइन में एक बार और रिपोर्ट्स कराने के लिए बोला गया है। तो जब आपका exposure से 90 दिन हो जाए तब आपको hiv combo test कराना है। ये 90 दिन वाला कॉम्बो टेस्ट आपका फाइनल होगा, कंक्लूसिव होगा। उसके बाद आपको और कोई टेस्ट कराने की आवश्यकता नहीं है।
और एचआईवी के साथ में आप चाहो तो HBsAg hepatitis B के लिए, anti HCV hepatitis C के लिए और VDRL test syphilis के लिए भी करा सकते हो। इसके अलावा आपको और कोई टेस्ट कराने की आवश्यकता नहीं है और यही टेस्ट फाइनल माना जाएगा, कंक्लूसिव माना जाएगा। एक चेतावनी, एक्सपोजर से तीन दिन के भीतर PEP यानी कि post exposure prophylaxis medicine का इस्तेमाल से एचआईवी होने से हम उसको रोक सकते हैं, लेकिन एक्सपोजर से तीन दिन के बाद किसी भी किस्म की दवाई, आयुर्वेदिक हो, एलोपैथी हो, एआरटी मेडिसिन हो, होम्योपैथिक मेडिसिन हो, जीन थेरापी हो या अन्य किसी किस्म की मेडिसिन या हर्बल दवाई हो, उससे एचआईवी को नहीं रोका जा सकता। और HIV window period treatment, HIV window period medicine और विंडो पीरियड ट्रीटमेंट, ऐसा कोई शब्द दुनिया की किसी भी किस्म की किताब में नहीं है, किसी किस्म की गाइडलाइन में भी नहीं है। तो इस किस्म का किसी दवाई का प्रयोग ना करें और अपने आप को स्वास्थ्य और पैसे के रूप में होने वाले नुकसान से बचें। हमारा मिशन है HIV Exposure से जुड़ा हुआ आपका डर और दर्द को दूर करना, और हमारा विजन है एचआईवी के बारे में आसान भाषा में आपको सच्ची और सही जानकारी देना। मैं HIV AIDS specialist doctor Ketan Ranpariya पिछले सत्रह सालों में बारह हजार से भी अधिक पेशेंट का कंसल्टेशन कर चुका हूँ। यह चैनल एचआईवी के एक्सपर्ट डॉक्टर द्वारा संचालित है और यहाँ पर जानकारी विज्ञान के आधार पर दी जाती है, लेकिन याद रखिए, समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। यहाँ पर कही गई बातें एक आम जानकारी के लिए है। कभी भी किसी भी किस्म की जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले HIV AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। एचआईवी के सिम्टम्स के बारे में अधिक जानकारी के लिए लेफ्ट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें और एचआईवी के टेस्टिंग के बारे में अधिक जानकारी के लिए राइट साइड के प्लेलिस्ट पर क्लिक करें। Thank you.